हेलो मित्रों, इस ज्योतिष श्रृंखला में हम लोग कृष्णमूर्ति ज्योतिष का अध्ययन करेंगे। देखिए, फलित ज्योतिष के लिए बहुत सारी विधाएं हैं जो उपयोग में लाई जाती हैं। सबसे पहले पराशर ज्योतिष, और कुछ लोग लाल किताब का उपयोग करते हैं, कुछ जैमिनी ज्योतिष पर विश्वास रखते हैं, कुछ अंक ज्योतिष पर और कुछ कृष्णमूर्ति ज्योतिष पर। कृष्णमूर्ति ज्योतिष की जो सबसे बड़ी विशेषता है या जो सबसे बड़ा एडवांटेज है वो ये है कि इस ज्योतिष के माध्यम से आप एक्यूरेट बता सकते हैं कि कोई घटना कब घटित होगी। देखिए, जब भी कोई व्यक्ति किसी एस्ट्रोलॉजर के पास अपनी समस्या को लेकर आता है तो वो ये चाहता है कि एस्ट्रोलॉजर उसे ये बताए कि ये जो समस्या है ये कब दूर होगी, मतलब ये समस्या का या तो कब दूर होगी, या वो अगर अपनी मैरिज को लेकर परेशान है या नौकरी को लेकर परेशान है तो वो ये जानना चाहता है कि कब कब ये घटना घटित होगी और अगर नहीं होगी तो क्यों नहीं होगी, ठीक, या क्या कुछ अड़चन है जिस कारण ये घटना घटित नहीं हो रही है। तो इस प्रकार अनेकों क्वेश्चंस होते हैं जिन्हें लेकर कोई व्यक्ति एक एस्ट्रोलॉजर के पास आता है। हर विधा के माध्यम से आप लोग उसकी समस्या का समाधान करने का प्रयास कर प्रयास करते हैं। लेकिन कृष्णमूर्ति ज्योतिष के जो नियम हैं, जो सूत्र हैं, वो आपको एक्यूरेट प्रिडिक्ट करने के लिए बहुत मतलब बेनिफिशियल होते हैं। आप अगर कृष्णमूर्ति ज्योतिष में पारंगत हो जाएंगे, एक्सपर्ट हो जाएंगे, तो किसी भी घटना के घटित होने का समय आप बहुत आसानी से प्रिडिक्ट कर सकते हैं। ठीक है, तो इन सब बातों को सोचते हुए मैंने इस ज्योतिष विधा के इस श्रृंखला को प्रारंभ किया है। अब बात आती है कि मैंने जो अपना पहला वीडियो है वो जन्म समय संशोधन, जिसे हम लोग birth time rectification भी कहते हैं, B T R कहते हैं, से क्यों स्टार्ट किया। देखिए, हम लोग अगर k p astrology मतलब कृष्णमूर्ति ज्योतिष को सीखना चाहते हैं तो ये बहुत ज़रूरी है कि जिस व्यक्ति की कुंडली को आप एनालाइज कर रहे हैं, जिस व्यक्ति की कुंडली का आप आकलन कर रहे हैं, उसका समय, जन्म समय एक्यूरेट होना चाहिए। हालांकि ये पराशर ज्योतिष के लिए भी ज़रूरी है, लेकिन देखिए दिक्कत क्या है कि मुझे लगता है कि सेवेंटी परसेंट जो एस्ट्रोलॉजर होते हैं वो जो भी फलित करते हैं वो केवल लग्न कुंडली के आधार पर करते हैं, इससे आगे वो कभी बढ़ते ही नहीं हैं। अब क्योंकि इससे आगे वो जाते नहीं हैं तो उन्हें दिक्कत ही नहीं होती। और देखिए लग्न कुंडली के साथ ये है कि आमतौर पर अगर आपके समय में आधे घंटे पैंतालीस मिनट का भी डिफरेंस है तो निन्यानवे परसेंट कुंडली लग्न कुंडली एक्यूरेट बन जाती है, वही बन जाती है, कहीं कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन एक बात और याद रखिए कि लग्न कुंडली आधार तो होती है, लेकिन वो मतलब आपको वो एक मोटा मोटा आकलन तो करा देगी, लेकिन अगर आपने एक्यूरेट प्रेडिक्ट करना है तो उसके लिए आपको डिविजनल चार्ट्स पर जाना पड़ेगा। जैसे आपको डी टू या डी नाइन या डी ट्वेंटी फोर या डी टेन, इनका जब तक आप आकलन नहीं करेंगे, आपका जो फलित है, आपकी जो प्रेडिक्शन है, उसके एक्यूरेट होने की संभावना बहुत ही ज़्यादा कम होगी। ठीक है, लेकिन पराशर में मैंने देखा है कि आमतौर पर लोग लग्न कुंडली को देखकर प्रेडिक्ट कर देते हैं, मतलब फिफ्टी परसेंट तो प्रेडिक्ट कर ही देते हैं। ठीक है, हालांकि ये अपने आप में गलत, और यही कारण है कि बहुत सारे एस्ट्रोलॉजर की जो प्रेडिक्शंस हैं वो गलत हो जाती हैं। क्यों? क्योंकि लग्न कुंडली पर क्या, अब लग्न कुंडली आधे घंटे पैंतालीस मिनट में भी अगर समय का अंतर हो तो कोई दिक्कत नहीं आती, वो लग्न कुंडली एज it is बन जाती है। ठीक है, मतलब हो सकता है किसी जातक का जन्म सात बजे हुआ तो उसकी भी लग्न कुंडली वही होगी, किसी का सवा सात बजे हुआ उसी दिन तो उसकी भी लग्न कुंडली लगभग सेम ही होगी। बहुत कम चांसेज हैं कि वो चेंज हो। लेकिन हम लोग डिविजनल चार्ट के बारे में ये नहीं कह सकते। अगर हम लोग divisional chart D twenty four की बात करें तो अगर समय में सेकंडों का भी डिफरेंस होता है तो वो चार्ट बदल जाता है। अब अगर आपने किसी जातक की एजुकेशन के बारे में प्रिडिक्ट करना है तो जब तक आप डी ट्वेंटी फोर को एनालाइज नहीं करेंगे आपकी प्रिडिक्शन एक्यूरेट नहीं होगी। अब वो एक्यूरेट नहीं है, लेकिन आप अब जब समय ही गलत है तो डी ट्वेंटी फोर अपने आप में गलत बनेगा। अब होगा क्या, जो एस्ट्रोलॉजर होगा वो लग्न कुंडली से उसका प्रेडिक्ट कर देगा, लेकिन उसकी एक्यूरेसी, भाई देखिए बाई चांस सही हो गया वो एक अलग बात है, लेकिन वो जो बाई चांस होता है वो सब पर तो अप्लाई होगा नहीं, ठीक है ना भाई। तुक्के से आपकी कोई बात सही निकल गई वो एक अलग बात है, लेकिन वो कोई सैद्धांतिक बात तो है नहीं। तो इसलिए जो पहला वीडियो मैंने बनाया है वो birth time rectification का ही बनाया है। अब birth time rectification K P astrology का एक पार्ट है, लेकिन यहाँ पर जिस birth time rectification के बारे में मैं बात कर रहा हूँ वो एक हमारे दक्षिण भारत के ज्योतिषाचार्य थे कालिदास, उन्होंने एक पुस्तक लिखी उत्तर कालामृत। इसके अंदर उन्होंने जो श्लोक नंबर पाँच और छः, जब आप इस बुक पुस्तक को पढ़ेंगे तो इस पुस्तक के के जो श्लोक दे रखे हैं उन्होंने, उसमें जो श्लोक नंबर पाँच और जो श्लोक नंबर छः है उसमें उन्होंने जन्म शुद्धि के बारे में सूत्र दिए हैं। तो ये वीडियो उन सूत्रों पर ही आधारित है। इसके अंदर मैंने केपी के नियमों का उपयोग नहीं किया है। वो इसलिए नहीं किया क्योंकि ये पहला वीडियो है, आप लोगों को केपी के किसी नियम के बारे में जानकारी नहीं है। अब जब आपको केपी के नियमों के बारे में जानकारी नहीं है, आपको ग्रहों के बारे में जानकारी नहीं है, आपको राशियों के बारे में जानकारी नहीं है, तो आप कैसे केपी के नियमों का उपयोग करके BTR कर सकते हैं, क्योंकि वहाँ तो उन सबका उपयोग करना पड़ेगा। इस विधि का सबसे बड़ा फ़ायदा ये है कि इसके अंदर आपको ना तो ग्रहों की जानकारी चाहिए, ना राशियों की जानकारी चाहिए, ना ही अगर आपको कोई ज्योतिष का नियम भी नहीं पता है तो भी आप BTR कर सकते हैं। ठीक है, तो हम लोग प्रारंभ करते हैं इस विधि को। सबसे पहले इष्टकाल। अब इष्टकाल क्या होता है इसके बारे में जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। तो सूर्य उदय के पश्चात मान लीजिए कोई घटना घटित होती है, तो उस घटना के घटित होने और सूर्य उदय के समय, दोनों के समय का जो अंतराल होता है उसे हम लोग इष्टकाल कहते हैं। जैसे मान लो किसी जातक का जन्म सुबह नौ बजे हुआ है, ठीक है, तो जन्म समय तो हो गया सुबह नौ बजे, मतलब जो घटना घटित हुई वो घटना घटित हुई है सुबह नौ बजे, और उस दिन सूर्य उदय हुआ प्रातः छः बजे। अब इन दोनों घटनाओं में कितने का अंतर है? तीन घंटे का। तो हम कहेंगे कि इस घटना का इष्टकाल तीन घंटे है। ठीक है, अगर आप इष्ट काल ज्ञात करना चाहते हैं तो आपको निम्न सारणी का ज्ञान होना जरूरी है। क्या? पहली बात, एक दिन चौबीस घंटे का होता है, ये याद रखिए। ऑब्वियस सी बात है, ये तो सबको पता ही है। इसके बाद एक घंटा टू पॉइंट फाइव घटी, जैसे हम लोग अपने समय को मिनट और सेकंड में बांटते हैं, उसी तरीके से अगर हम ज्योतिष गणित की बात करें तो उसके अंदर घटी, विघटी, पल, इन सब का उपयोग होता है। तो एक दिन चौबीस घंटे का और एक घंटा टू पॉइंट फाइव घटी, एक घटी साठ विघटी। ठीक है, विघटी को आप सेकंड मान सकते हैं, घटी को आप मिनट मान सकते हैं। ठीक है, तो जब भी आप इष्ट काल ज्ञात करेंगे तो इस विधि में आपको इष्ट काल को विघटी में परिवर्तित करना पड़ेगा। इसलिए आपके लिए ज़रूरी है, क्योंकि जो आपके पास समय आएगा वो घंटे, मिनट और सेकंडों में आएगा। ठीक है, तो आपको उसे कन्वर्ट करना पड़ेगा विघटी में। ठीक है, तो आप इसे याद रखिए। बाकी इसकी ये जो कार्य विधि हम लोग आगे देखेंगे। अगर यहाँ पे जो बात मैंने अभी आपको बताई कि BTR के लिए हमें इष्टकाल को किस में परिवर्तित करना पड़ेगा, विघटी में। कैसे करते हैं उसका एक उदाहरण देख लीजिए। मान लीजिए कि इष्टकाल तीन घंटे का है। अब तीन घंटे को सबसे पहले मैं घटी में परिवर्तित करूँगा, तो एक घंटा टू पॉइंट फाइव घटी का होता है। तो तीन घंटे को घटी में परिवर्तित करने के लिए मुझे टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। ठीक, तो जब मैंने तीन घंटे को टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया तो मेरे पास आया सेवन पॉइंट फाइव। अब मुझे इसे विघटी में परिवर्तित करना है, तो सेवन पॉइंट फाइव को मैंने साठ से मल्टीप्लाई कर दिया, क्योंकि एक घटी में साठ विघटी होती है। ठीक, तो इस प्रकार मैंने तीन घंटे को परिवर्तित किया विघटी में, तो मुझे प्राप्त हुआ साढ़े चार सौ विघटी। ठीक है, तो इस प्रक्रिया के माध्यम से हम लोग इष्ट काल को विघटी में परिवर्तित कर सकते हैं। आगे देखते हैं। अब एक जो रूल आपको याद रखना है, रूल तो नहीं है लेकिन एक फार्मूला समझ लीजिए आप एक, कि वैसे तो जो नया दिन स्टार्ट होता है वो रात को बारह बजे से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन भारतीय ज्योतिष में नया दिन सूर्य उदय का जो समय होगा उससे माना जाता है। अब यहाँ पर दिक्कत ये आ जाती है कि इष्ट काल निकल निकालने के लिए आपको घटना के घटित होने के समय को सूर्य उदय के समय से माइनस करना पड़ता है। ठीक है, अब मान लीजिए घटना रात को तीन बजे घटित हुई, मतलब किसी जातक का जन्म रात को तीन बजे हुआ और उस दिन का सूर्य उदय होगा छः बजे, तो जब आप तीन में से छः को माइनस करेंगे तो आपको माइनस तीन प्राप्त होगा। अब ये अपने आप में ही गलत है, क्योंकि समय को आप माइनस में कैसे ले सकते हैं। तो इसलिए एक नियम याद रखिए कि यदि किसी जातक का जन्म रात को बारह बजे के बाद लेकिन सूर्य उदय होने से पहले होता है तो आप उसके समय में चौबीस घंटे और जोड़ देंगे। ठीक है, देखिए मान लो किसी जातक का जन्म रात को तीन बजे हुआ और सूर्य उदय होगा सुबह छः बजे, तो तीन में आप चौबीस जोड़ देंगे तो तीन और चौबीस हो गए सत्ताईस। ठीक है, अब जो सूर्य उदय का समय है वो है छः बजे, तो सत्ताईस में से जब आप छः को माइनस करेंगे तो आपको प्राप्त होगा इक्कीस, तो इष्ट काल माना जाएगा इक्कीस घंटे। ठीक है, तो ये आपने बहुत ध्यान से याद रखना है कि अगर जन्म या जन्म नहीं कोई भी घटना जिसका इष्ट काल आप ज्ञात करना चाहते हैं, अगर वो रात को बारह बजे के बाद और सूर्य उदय के पहले होती है तो आप उस समय में चौबीस और ऐड करेंगे। ठीक है, अब जो समय आपको प्राप्त होता है, देखिए अभी जो मैंने उदाहरण लिए उसके अंदर मैंने लिखा तीन बजे का जन्म, सूर्योदय हो रहा है छः बजे, ऐसा वास्तव में तो नहीं होता, क्योंकि जो भी समय होता है वो घंटे, मिनट और सेकंड में होता है। तो जो जन्म का समय होता है और जो सूर्योदय का समय होता है वो हमेशा आवर्स, मिनट और सेकंड में होता है। इसी फॉर्मेट में जो मैंने लिखा एच एच, फिर कॉलन लगाया एम एम, फिर कॉलन लगाया और एस एस, इस फॉर्मेट में होता है। अब अगर मुझे इस समय को इष्ट काल में डायरेक्ट बदलना है तो मुझे क्या करना चाहिए? इसके लिए मैं एक घंटे को इक्वल टू करूँगा एक सौ पचास विघटी, क्योंकि इष्ट काल को मुझे विघटी की फॉर्मेट में लिखना है। तो जो घंटे का समय होगा मैं उसमें एक सौ पचास से मल्टीप्लाई करूँगा। इसी तरह मिनट के लिए जो मिनट हो गए उन्हें मैं टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करूँगा और सेकंड को zero point zero four one six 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 four time six इससे मल्टीप्लाई करूँगा, तो मुझे डायरेक्ट जो समय होगा वो विघटी में प्राप्त हो जाएगा।
अब जो जो हमारे एस्ट्रोलॉजर थे कालिदास जी, उन्होंने जो उत्तर कालामृत में जन्म संशोधन के लिए या जन्म समय संशोधन के लिए रूल दिए, मैंने बताया था श्लोक नंबर पाँच और छः, तो उनमें तीन मुख्य कार्य होते हैं। पहला होता है नक्षत्र की शुद्धि, नक्षत्र को सही करना। दूसरा स्त्री पुरुष जन्म शुद्धि, मतलब ये चेक करना कि ये जो कुंडली आपके पास आई है ये किसी फीमेल की कुंडली है या किसी मेल की कुंडली है। और जो तीसरा काम हम लोग करते हैं वो करते हैं लग्न शुद्धि। इस विधि में या इस लेक्चर में हम लोग केवल नक्षत्र शुद्धि के बारे में पढ़ेंगे। तो नक्षत्र शुद्धि करने के लिए हमें निम्न चरणों में कार्य करना पड़ता है। तो पहला चरण है कि सबसे पहले आप लोग इष्ट काल को ज्ञात करें। ठीक है, जैसे ही आपको जातक का जन्म समय प्राप्त होता है, आप उस दिन का सूर्योदय देखें किस टाइम हुआ था और दोनों को माइनस करके इष्टकाल ज्ञात करें। ठीक है, और अब अब आपको मान लो जो इष्टकाल प्राप्त होगा वो घंटे, मिनट और सेकंड में होगा। इसके बाद आप क्या करें, उस इष्टकाल को विघटी में परिवर्तित कर दें। कैसे परिवर्तित करना मैंने पीछे बताया कि जो घंटे होंगे उन्हें एक सौ पचास से मल्टीप्लाई करेंगे और जो सेकंड सॉरी मिनट होंगे उन्हें टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे और जो सेकंड होंगे उन्हें zero point zero four one six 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 इससे मल्टीप्लाई करेंगे। इतना करने के बाद जो संख्या आपको प्राप्त होगी उसमें आप चार से गुणा करेंगे। गुणा करने के बाद जो संख्या प्राप्त होगी आप उसे नौ से भाग करेंगे और नौ से भाग करने के बाद जो शेषफल प्राप्त होगा, जिसे आप लोग रिमाइंडर कहते हैं, वो उस जातक के जन्म नक्षत्र को बताएगा। मान लीजिए एक प्राप्त होता है तो जन्म नक्षत्र का नंबर एक होगा। एक से मेरा मतलब है केतु, क्योंकि अगर आप अभी मैं आगे टेबल में समझा दूंगा आपको कि एक नंबर मतलब केतु का नक्षत्र, अगर दो प्राप्त होता है तो सेकंड नंबर पर वीनस आता है, शुक्र मतलब, तो उसके नक्षत्र। ठीक है, ये टेबल मैंने यहाँ पर दिखाई है। मान लीजिए आपको जो शेषफल प्राप्त होता है वो सिक्स प्राप्त होता है, तो सिक्स का मतलब हो गया, अब यहाँ पर देखें तो सीरियल नंबर सिक्स के सामने लिखा है राहु, तो जो जातक का जन्म नक्षत्र है वो राहु का नक्षत्र है। इसका मतलब हो गया कि उस जातक का जन्म या तो आर्द्रा नक्षत्र में हुआ है, या स्वाति नक्षत्र में हुआ है, या छठभिसा नक्षत्र में हुआ है। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं। नौ से भाग करते हैं तो आपको जो भी संख्या प्राप्त होगी वो नौ से ज़्यादा नहीं हो सकती। ठीक है, एक उदाहरण लेकर चलते हैं। हमारे पास एक जातक की जन्म तिथि है पच्चीस दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ। ठीक है, इस जातक का जो जन्म है उस जातक के अनुसार शाम को सात बजे के आसपास का है, मतलब वो पाँच मिनट पहले का हो सकता है या पाँच मिनट बाद का हो सकता है। तो हम लोगों ने एक स्टैंडर्ड ले लिया कि उसका जो जन्म है वो छः बजकर पचपन मिनट पर हुआ था, मतलब पाँच मिनट पहले का हम लोग लेकर चल रहे हैं। इसका जो जन्म हुआ था वो पंजाब में मानसा नामक एक जगह है, वहाँ पर हुआ था। उस दिन जो सूर्य उदय हुआ उसका समय था सात बजकर इक्कीस मिनट और चौंतीस सेकंड, और जो जन्म नक्षत्र था उस जातक का वो था अश्वनी। तो अब जो अश्वनी नक्षत्र होता है ये पहला नक्षत्र है और इसका जो स्वामी है वो है केतु। तो इसका मतलब ये हो गया कि जो नक्षत्र का नंबर हम लोग गिनेंगे वो गिनेंगे वन। टेबल में देख सकते हैं आप लोग, अश्वनी नक्षत्र नक्षत्र के नेम नाम के मैंने तीन कॉलम बनाए हैं। तो चाहे अश्वनी हो, चाहे मघा हो, चाहे मूला, ये तीनों नक्षत्र का स्वामी कौन है? केतु। तो अश्वनी नक्षत्र आए, चाहे मघा नक्षत्र आए, चाहे मूला नक्षत्र आए, आप उसका नंबर एक ही लिखेंगे। अब हम गणना करते हैं। तो सबसे पहले इष्टकाल निकालेंगे। इष्टकाल किसके इक्वल होता है? जन्म समय माइनस सूर्योदय समय। तो जन्म का समय कितना है? हम लोगों ने माना है अट्ठारह बजकर पचपन मिनट। चौबीस जोड़ने की जरूरत नहीं है क्योंकि ये समय सूर्योदय के पश्चात है और सूर्योदय का समय सात बजकर इक्कीस मिनट चौंतीस सेकंड। तो हम लोगों ने इष्टकाल के लिए क्या करा, जन्म समय को लिखा अट्ठारह घंटे पचपन मिनट जीरो सेकंड, उसमें से माइनस किया सूर्योदय का समय। तो आपको घंटे मिनट सेकंड माइनस करने आते हैं, तो आपके पास प्राप्त हुआ ग्यारह घंटे तैंतीस मिनट और छब्बीस सेकंड। अब मुझे समय को विघटी में बदलना है, तो मैं ग्यारह को विघटी में बदलने, क्योंकि ग्यारह घंटे हैं तो एक सौ पचास से गुणा करूंगा, प्लस तैंतीस मिनट हैं तो टू पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा, और छब्बीस सेकंड हैं तो इसे मैं zero point zero four one six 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 इससे मल्टीप्लाई कर दूंगा। ये मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे जो प्राप्त होगा वो नंबर लिखे हुए हैं, आप उन्हें चेक कर लीजिए अपने कैलकुलेटर में कि क्या यही आ रहे हैं। इसके बाद इन्हें ऐड कर, जोड़ देंगे तो जोड़ने के बाद मुझे प्राप्त होगा जो इष्टकाल वो होगा one seven three three point five eight three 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 one six विघटी। ठीक है, ये मुझे इष्टकाल विघटी में प्राप्त हो गया। अगला स्टेप मैं करूँगा इसमें चार से मल्टीप्लाई। तो चार से मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे प्राप्त होगा six nine three four point three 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 two four two six four. इसे मैंने राउंड फिगर में लिख लिया क्योंकि मुझे डिवाइड करना है, तो डेसिमल को डिवाइड करके कोई फ़ायदा नहीं है, तो मैंने इसे राउंड फिगर में लिख लिया सिक्स नाइन थ्री फोर। अब मैं इसमें नौ से डिवाइड करूँगा, तो जब मैं इसे नौ से डिवाइड करता हूँ तो मुझे प्राप्त होता है चार। ये चार क्या है? रिमाइंडर। अब ये जो चार आया यही नक्षत्र का नंबर है। इसका मतलब ये है कि जो मैंने ये कैलकुलेशन करी है इससे ये सिद्ध हुआ कि जो नक्षत्र है वो चौथे नंबर का नक्षत्र है। अब चौथे नंबर के नक्षत्र को देखें तो मून आता है, या तो उसका नक्षत्र होना चाहिए था रोहिणी या हस्त या श्रवण, मतलब मून के नक्षत्र में उसका जन्म हुआ इस कैलकुलेशन के हिसाब से। लेकिन अगर ऊपर से देखें तो जो नक्षत्र निकल कर आ रहा है वो केतु का नक्षत्र है, इसका मतलब है जन्म समय में कुछ अशुद्धि है। अब आगे की जो गणना है वो कैसे करेंगे, क्योंकि अब मुझे ये तो क्लियर हो गया कि जो मैंने जन्म समय छः बजकर पचपन मिनट लिया है ये समय गलत है। ठीक है, क्यों? क्योंकि उस समय के अनुसार जो जन्म का नक्षत्र है वो केतु का नक्षत्र है, और जो मेरी कैलकुलेशन है उसमें जन्म का नक्षत्र मून का मतलब चंद्रमा का नक्षत्र आ रहा है। ठीक है, तो अब हम लोग इस सही समय को ज्ञात करने का कैलकुलेशन करेंगे, देखते हैं। तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, जो नक्षत्रों में अंतर आया, जैसे पहला जो नक्षत्र निकल कर आया, जो नक्षत्र का नंबर आया वो आया है चार, क्योंकि मून का नक्षत्र है। और जो जन्म समय के अनुसार जो हमारे पास गिवन जन्म समय है छः बजकर पचपन मिनट मिनट उसके अकॉर्डिंग जो नक्षत्र है वो है एक, तो दोनों का अंतर निकाला वो हो गया तीन। अब मुझे करना क्या है, ये जो नंबर रेड कलर से लिखा है सातवें नंबर पर आप देख रहे हैं, इसके अंदर उस नक्षत्रों का अंतर जो तीन आया उसे जोड़ देंगे। तो उसे जोड़ने के बाद एक संख्या प्राप्त होगी जो आपके सामने लिखी है। इसके बाद आपने क्या करना है, इस संख्या को छह सौ से भाग करना है। ठीक, इस संख्या को आप किससे भाग करेंगे, छह सौ से। छह सौ से जब आप भाग करेंगे तो आपको प्राप्त होगा ग्यारह point five six two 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 two. इसे अब आपने समय में बदलना है। तो समय में बदलने के लिए आपने क्या करना है, देखिए ग्यारह पॉइंट, तो ग्यारह तो घंटे हो गए, ठीक है, ग्यारह तो ग्यारह अलग करके मैंने लिख दिया और कॉलन लगाया, जो भी बचा उसे मैंने साठ से गुना कर दिया क्योंकि एक घंटे में साठ मिनट होते हैं। ठीक है, इस वाली कैलकुलेशन को ध्यान से समझना आप। ग्यारह अलग कर दिया, उसके बाद कॉलन का साइन लगाया और दशमलव के बाद जो भी संख्या थी उसे मैंने साठ से गुना किया। साठ से गुना करने के बाद मेरे पास आया तैंतीस दशमलव seven three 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 two. तो इसमें जो तैंतीस है वो दशमलव से पहले है तो ये मिनट हो गए। तो इसका मतलब है अब समय हो गया ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट। जो दशमलव के बाद की संख्या अब मैं उसे सेकंड में बदलूंगा तो मैं फिर साठ से गुणा करूंगा। तो साठ से गुणा करने के बाद मेरे पास आएगा ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट और तिरालीस दशमलव नौ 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 दो सेकंड। अब इसे राउंड फिगर में करेंगे तो ये चवालीस सेकंड बनेंगे। तो मेरे पास जो समय आया निकल कर इस नक्षत्र के अनुसार, नक्षत्र नंबर चार के अनुसार, वो निकल कर आया इष्टकाल का ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट चवालीस सेकंड। ये नया इष्टकाल निकल कर आया। अब मैं दोनों इष्टकाल का अंतर निकालूंगा। तो पहला देखिए दोनों ग्रीन कलर से लिखे हैं, तो मैंने जो नया इष्टकाल मुझे प्राप्त हुआ ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट चवालीस सेकंड, उसमें से माइनस कर दिया पहले का इष्टकाल ग्यारह बजकर तैंतीस मिनट छब्बीस सेकंड, तो मेरे पास अंतर आया अट्ठारह सेकंड का। इसका मतलब ये हुआ कि इस जातक के जन्म समय में अट्ठारह सेकंड की अशुद्धि थी। ठीक है, तो हम मैंने यहाँ लिखा है कि जातक का सही जन्म क्या होगा, अट्ठारह बजकर पचपन मिनट और अंतर कितने का था, अट्ठारह सेकंड का, तो मैंने उसे अट्ठारह लिख दिया। अब इस समय के अनुसार मैं उस जातक की जन्मपत्री को बनाऊंगा और चेक करके देखूंगा, मोटे मोटा आकलन करके देखूंगा कि क्या मेरे जो फलित है वो एक्यूरेट बैठ रहा है या नहीं बैठ रहा है। मान लीजिए फलित एक्यूरेट बैठ रहा है, बैठता है तो ठीक है, नहीं बैठता है तो मैं पुनः वो जो नंबर मेरे पास रेड कलर का था सिक्स सॉरी six nine three seven point three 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 two six four, इसके अंदर नौ ऐड करूँगा और दोबारा से उसी कैलकुलेशन को करूँगा। मैंने नौ ऐड किया उस नंबर के अंदर, उसके बाद मैंने दोबारा से उस कैलकुलेशन को स्टार्ट किया, छः सौ से डिवाइड किया, जो भी नंबर मेरे पास आया उसे मैंने समय में परिवर्तित किया जैसे मैंने पहले किया था। तो मेरे पास नया इष्टकाल आया ग्यारह बजकर चौंतीस मिनट अड़तीस सेकेंड। इसे मैं जो पहला वाला इष्टकाल है उसमें से माइनस करूंगा तो मुझे मिलेगा एक बजकर चौदह मिनट। तो अगर पहला वाला समय जिसके अंदर अट्ठारह सेकंड का मैंने अंतर निकाला, अगर वो समय सही नहीं है तो फिर समय मतलब अगर उस वक्त उस समय के अनुसार आपको सही से रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो अब मैं अट्ठारह बजकर पचपन मिनट में ये जो नया समय निकल कर आया है एक मिनट चौदह सेकंड, इसे ऐड करूँगा तो मुझे नया समय जो प्राप्त होगा वो प्राप्त होगा अट्ठारह मतलब छः बजकर छप्पन मिनट बारह सेकंड। तो अगर पहला वाला समय जो मैंने चेक करके निकाला छः बजकर पचपन मिनट अट्ठारह सेकंड, अगर इस पर मुझे सही एक्यूरेट रिजल्ट नहीं मिल रहे हैं तो फिर मैं इस वाले समय पर जातक की कुंडली को चेक करूंगा। अगर मुझे इस वाले समय पर भी जातक की कुंडली से बहुत एक्यूरेट रिजल्ट नहीं मिलते हैं तो मैं इस प्रोसेस को दोबारा से स्टार्ट करूंगा, दोबारा से नो ऐड करूंगा जो भी नंबर आया मेरे पास, और उसके अंदर मैं दोबारा से डिफरेंस निकाल कर ऐड करूंगा। इसे मैंने एक एक्सेल में फार्मूला लगाकर शीट बनाई है, वो भी मैं आपको कैलकुलेट करके कुछ देर बाद दिखाऊंगा। अब हम लोग एक और एग्जाम्पल लेकर चलते हैं। एक जातक है जिसका जन्म तीन बजकर ओ सॉरी तीन तारीख नवंबर और दो हज़ार नौ में हुआ है। इसका जो जन्म हुआ वो रात को तीन बजकर पंद्रह मिनट से तीन बजकर पच्चीस मिनट के बीच में हुआ, ऐसा उस जातक का कहना है। जन्म का स्थान है सहारनपुर, उत्तर प्रदेश, और जो सूर्योदय का समय है वो है छः बजकर पैंतीस मिनट छः सेकंड। अब क्योंकि ये जो जन्म समय है ये रात को बारह बजे के बाद और सूर्योदय से पहले का है, तो मुझे इसके अंदर चौबीस ऐड करना पड़ेगा। जन्म नक्षत्र है भरणी, जिसका स्वामी शुक्र होता है। इसका मतलब है शुक्र मतलब नंबर दो। टेबल में आप देख लेंगे वीनस का जो सीरियल नंबर है वो टू है। ठीक है, अब मैं फिर गणना करता हूँ। इष्टकाल निकालेंगे, जन्म समय माइनस सूर्योदय का समय। जन्म समय मैं लेकर चल रहा हूँ तीन बजकर पंद्रह मिनट, लेकिन मुझे इसके अंदर चौबीस ऐड करना पड़ेगा। चौबीस क्यों जोड़ना पड़ेगा? क्योंकि जन्म समय रात को बारह बजे के बाद और सूर्योदय से पहले का है। तो मैंने चौबीस प्लस थ्री तीन बजकर पचपन पंद्रह मिनट लिखा, उसके बाद माइनस किया जो सूर्योदय का समय है। अब चौबीस और तीन को ऐड करूँगा तो सत्ताईस बजकर पंद्रह मिनट ये समय हो जाएगा। इसके बाद मैं जब इसे कैलकुलेट करूँगा तो मेरे पास इष्ट काल आएगा बीस घंटे उनतालीस मिनट चौवन सेकंड। इसे मैं विघटी में परिवर्तित करूँगा। आप लोगों को पहले ही प्रक्रिया बता रखी है, तो उस प्रक्रिया के अकॉर्डिंग मैं इसे विघटी में परिवर्तित कर लूँगा। फिर मैं उसे चार से गुणा करूँगा। चार से गुणा करके जो नंबर आएगा मैं उसे राउंड फिगर में लिख लिया one two three nine nine. अब इसे नौ से भाग करूँगा। जब नौ से भाग करूँगा तो जो नक्षत्र आएगा वो छः नंबर का नक्षत्र आ रहा है, क्योंकि जो रिमाइंडर आया था वो छः आया था। तो छः नंबर का मतलब हो गया इस टेबल में देखें राहु। इसका मतलब है इस समय के अनुसार जातक का जो नक्षत्र है वो राहु का होना चाहिए, जबकि वास्तव में वो किसका है, वीनस का है। अच्छा, अब नक्षत्र का अंतर कितना आ रहा है, हमारे अकॉर्डिंग जो था वो टू था और यहाँ पर जो नक्षत्र का नंबर मिला मुझे वो सिक्स मिला। तो दोनों का मैं अंतर निकाल कर चलता हूँ, तो दोनों का अंतर आएगा चार। अब ये जो नंबर मेरा फोर से मल्टीप्लाई करके आया था, जो रेड कलर से लिखा है इसके साथ वाला, इसके अंदर मैं फोर को ऐड कर दूंगा। फोर को ऐड करने के बाद इसे मैं छः सौ से डिवाइड करूंगा। छः सौ से डिवाइड करने के बाद जो भी नंबर मुझे मिलेगा मैं उसे समय में बदलूंगा। समय में कैसे बदलते हैं ये मैं आपको पीछे एग्जाम्पल में कैलकुलेट करके बता चुका हूँ। तो ये समय आएगा बीस बजकर चालीस मिनट अट्ठारह सेकेंड। अब मैं इष्ट काल में से इस समय को अंतर देखूंगा। तो जब अंतर निकालते हैं तो वो अंतर आता चौबीस सेकंड का, मतलब जो जातक का जन्म मैं लेकर चला तीन बजकर पंद्रह मिनट वो एक्यूरेट नहीं है, असली समय है तीन बजकर पंद्रह मिनट और चौबीस सेकंड। ये जातक का प्रथम शुद्ध समय है। आप इस समय के अकॉर्डिंग जातक की कुंडली बनाएंगे। अगर वो कुंडली आपको एक्यूरेट रिजल्ट देती है तो ठीक, नहीं मिलती है तो आप क्या करेंगे, उसके बाद फिर उसी प्रक्रिया को आप स्टार्ट करेंगे। जो ऐड करने के बाद आपको मिला था one two four zero three, उसके अंदर आप नौ को ऐड करेंगे। नौ को ऐड करने के बाद जो भी नंबर आएगा आप उसे छः सौ से डिवाइड करेंगे। छः सौ से डिवाइड करने के बाद जो नंबर आएगा आप उसे समय मतलब घंटे, मिनट और सेकंड में कन्वर्ट करेंगे। उसके बाद इष्ट काल में से माइनस करेंगे तो अंतर आया आपकी बार एक मिनट अट्ठारह सेकंड। इसका मतलब है अगर पिछला समय उसका गलत था तो नया समय होगा तीन बजकर पंद्रह मिनट प्लस एक मिनट अट्ठारह सेकंड, तो नया समय होगा तीन बजकर सोलह मिनट अट्ठारह सेकंड। ठीक है, इस प्रकार आप जातक के समय को एक्यूरेट कर सकते हैं। आगे मैंने एक एक्सेल सीट बनाई है जिसके अंदर मैंने सारे फार्मूले लगाए हैं। ये जो गणितीय प्रक्रिया है आपको बिल्कुल भी नहीं करनी पड़ेगी। आप केवल सूर्योदय का समय, जन्म का समय और नक्षत्र का नंबर डालेंगे, आपको सारी कैलकुलेशन अपने आप कंप्यूटर कर कर दे देगा। ठीक है, देखिए जो BTR का प्रोसीजर मैंने आपको बताया उसके लिए मैंने एक्सेल में एक सॉफ्टवेयर बनाया है, आप उसमें भी कैलकुलेशन देख सकते हैं। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, क्लियर के बटन को दबाकर सारी एंट्री को क्लियर कर देता हूँ। अब जो मेरे पास पहला पर्सन था उसका जो बर्थ टाइम था वो था अट्ठारह बजकर पचपन मिनट और सेकंड मैंने जीरो लिए थे तो मैंने वो लिख दिया। यहाँ पर देखिए उसकी डेसिमल वैल्यू अपने आप कैलकुलेट हो गई। इसके बाद जो सूर्योदय का समय था वो था सात बजकर इक्कीस मिनट और चौंतीस सेकंड, वो लिख दिया मैंने, वो अपने आप कैलकुलेट हो गया। और इसके बाद मुझे लिखना है मून नक्षत्र, कि भाई कौन से नक्षत्र में वो पैदा हुआ। तो जो नक्षत्र था वो था उसका अश्वनी, मतलब केतु का नक्षत्र, तो मैंने लिख दिया वन। उसके बाद मैंने जब आगे देखा तो ये जो कैलकुलेशन है देख लीजिए, आपको अगर याद हो उसका जो पहला डिफरेंस आया था वो अट्ठारह सेकंड का डिफरेंस आया था। पहली बात तो नक्षत्रों में डिफरेंस कितने का था, तीन का। यहाँ पर ये जो ग्रीन कलर वाला बॉक्स है इसके अंदर आपको थ्री लिखा हुआ दिख रहा है। उसके बाद जो पहला करेक्ट टाइम है वो देखिए आप अट्ठारह बजकर पचपन मिनट अट्ठारह सेकंड, क्योंकि अट्ठारह सेकंड का ही डिफरेंस था। दूसरा जो समय आया था मुझे याद नहीं है कि वो कितना था, लेकिन अगर आप देखेंगे तो उतना ही होगा। अब मैं अगले वाले के बारे में बात करता हूँ। मैंने फिर क्लियर किया, उसका जो जन्म समय था वो था तीन बजकर पंद्रह मिनट जीरो सेकंड और जो सूर्योदय का समय था वो था छः बजकर पैंतीस मिनट और सेकंड थे शायद छः सेकंड। और उसका जन्म हुआ था भरणी नक्षत्र में, जो कि वीनस का है, मतलब नंबर टू, तो टू लिखा। अगर आपको याद हो वहाँ पर जो नक्षत्रों में डिफरेंस आ रहा था वो फोर आ रहा था, ग्रीन बॉक्स में देख रहे हैं। और समय यही वाले जो, क्योंकि वहाँ पर हम लोगों ने केवल पहले और दूसरे समय को कैलकुलेट किया था, तो पहला समय आया है तीन बजकर पंद्रह मिनट चौबीस सेकेंड, और अगर वो समय एक्यूरेट नहीं है तो फिर समय होगा तीन बजकर सोलह मिनट अट्ठारह सेकेंड। तो मित्रों इस वीडियो के लिए इतना ही। अगले वीडियो में हम लोग जो हमारे astrology के मूल तत्व हैं, जिनके बिना आप किसी भी विधा का उपयोग करें, पराशरी का करें, कृष्णमूर्ति का करें, लाल किताब का करें, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर उन मूल तत्वों की आपको जानकारी नहीं है तो आप फलित नहीं कर सकते, नहीं कर सकते और नहीं कर सकते। और वो मूल तत्व हैं, आप लोग भी जानते हैं, प्लैनेट्स मतलब हमारे नवग्रह, राशियाँ, भाव और दशाएं। ठीक, तो इनके बारे में हम लोग स्टडी करेंगे। उसके बाद हम लोग K P के रूल को पढ़ना स्टार्ट करेंगे और K P के रूल हम लोग जो पढ़ेंगे वो विद एग्जाम्पल समझेंगे, क्योंकि सिर्फ रूल पढ़ने से वो रूल क्लियर नहीं होता। ठीक है, तो अगले वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए have a good day.